इकाई 19 अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना और भारत के किसान आंदोलन में उन्नीस सौ इक्यावन तक उसकी भूमिका। इकाई की रूपरेखा। उन्नीस दशमलव शून्य उद्देश्य, उन्नीस दशमलव एक प्रस्तावना, उन्नीस दशमलव दो किसानों के स्थानीय संगठनों का निर्माण तथा उनके संघर्ष, उन्नीस दशमलव दो दशमलव एक पंजाब, उन्नीस दशमलव दो दशमलव दो चंपारण, उन्नीस दशमलव दो दशमलव तीन खेड़ा, उन्नीस दशमलव दो दशमलव चार अकाली मोर्चा, उन्नीस दशमलव दो दशमलव पाँच मोपला विद्रोह, उन्नीस दशमलव दो दशमलव छह उत्तर प्रदेश, उन्नीस दशमलव दो दशमलव सात बारदोली, उन्नीस दशमलव तीन अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना, विस्तार संविधान तथा कार्यक्रम, उन्नीस दशमलव तीन दशमलव एक स्थापना सम्मेलन के प्रमुख प्रस्ताव, उन्नीस दशमलव तीन दशमलव दो फैजपुर किसान कांग्रेस, उन्नीस दशमलव तीन दशमलव तीन संगठन के संविधान तथा झंडे का निर्णय, उन्नीस दशमलव चार किसान सभा के सम्मेलन 1936 से उन्नीस सौ इक्यावन तथा पारित प्रमुख प्रस्ताव, उन्नीस दशमलव चार दशमलव एक कौमिल्ला अधिवेशन, उन्नीस दशमलव चार दशमलव दो गया सम्मेलन, उन्नीस दशमलव चार दशमलव तीन परासा सम्मेलन, उन्नीस दशमलव चार दशमलव चार बिहटा सम्मेलन, उन्नीस दशमलव चार दशमलव पाँच भकना सम्मेलन, उन्नीस दशमलव चार दशमलव छह बेजवाड़ा सम्मेलन, उन्नीस दशमलव चार दशमलव सात नेत्रकोना सम्मेलन, उन्नीस दशमलव चार दशमलव आठ सिकंदरा राऊ सम्मेलन। पृष्ठ दो सौ चौवन। उन्नीस दशमलव पाँच किसान सभा के तत्वावधान में हुए प्रमुख आंदोलन, उन्नीस दशमलव पाँच दशमलव एक बकाश्त आंदोलन, उन्नीस दशमलव पाँच दशमलव दो तेभागा आंदोलन, उन्नीस दशमलव पाँच दशमलव तीन पुन्नप्रा बायलार आंदोलन, उन्नीस दशमलव पाँच दशमलव चार तेलंगाना आंदोलन, उन्नीस दशमलव छह सारांश, उन्नीस दशमलव सात अभ्यासार्थ प्रश्न, उन्नीस दशमलव आठ संदर्भ ग्रंथों की सूची। पृष्ठ दो सौ पचपन। उन्नीस दशमलव शून्य उद्देश्य। इस इकाई में हमें अध्ययन करना है। कृषि प्रधान देश में स्थापित कुटीर उद्योगों की एक लंबी परंपरा थी। भारत का वस्त्र उद्योग एक निर्यातोन्मुख विकसित उद्योग था, जिसके उत्पादों की मांग यूरोप के अभिजात वर्ग में थी। अंग्रेजी राज की कृपा से हुए अनौद्योगिकरण के कारण कुटीर उद्योगों का विनाश और जनसंख्या का बोझ कृषि पर बढ़ने के कारण और भी गरीबी तथा बदहाली, उत्पीड़क राजस्व प्रणालियों के कारण किसान को उसके उत्पादन का कम भाग और उसकी खराब हालत, किसानों के उत्पीड़न के विरुद्ध उनका विभिन्न क्षेत्रों में स्थानीय संगठन और छुटपुट आंदोलन, स्थानीय संगठनों को मिलाकर अखिल भारतीय संगठन का निर्माण, जिसमें कांग्रेस के वामपंथी नेताओं, कार्यकर्ताओं की प्रमुख भूमिका। अखिल भारतीय किसान सभा के नेतृत्व में किसानों के जुझारू संघर्ष तथा उनका मूल्यांकन। उन्नीस दशमलव एक प्रस्तावना। शताब्दियों से भारत एक कृषि प्रधान देश रहा है, जिसकी जनसंख्या का बहुसंख्य जीवन निर्वाह के लिए कृषि उत्पादन पर निर्भर था और उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति अच्छी तरह होती थी। इसके अतिरिक्त देश में कुटीर उद्योगों की एक विकसित परंपरा थी, जिसमें वस्त्र उद्योग सबसे प्रमुख था, जिसके उत्पाद एशिया तथा यूरोप तक निर्यात होते थे। भारत के वस्त्र उद्योग का प्रमुख उत्पाद ढाका की मलमल यूरोप के अभिजात परिवार की महिलाओं का चहेता परिधान बन गया था। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति तथा वस्त्र उद्योग के अभूतपूर्व विकास के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी, जो अब तक भारत में निर्मित कपड़े यूरोप के बाजारों में भेजकर लाभ कमाती थी और वो उसकी व्यापारिक गतिविधियों में सबसे प्रमुख थी, अब अपने देश की मिलों में निर्मित कपड़ों के लिए भारत में बाजार की तलाश में थी। इसके लिए आवश्यक था भारत के वस्त्र उद्योग की अवनति और विनाश, अन्यथा इंग्लैंड की मिलों के बने कपड़े भारत में बिक पाने संभव नहीं थे। कंपनी जिसका बंगाल में राजनीतिक प्रभाव स्थापित हो चुका था और जो पहले भी जुलाहों से यूरोप में निर्यात हेतु अपनी शर्तों पर कपड़े बनवाने लगी थी, अब सचेतन रूप से भारतीय वस्त्र उद्योग के विनाश के लिए प्रयासरत थी, जिसमें वो बड़ी सीमा तक सफल भी रही। भारतीय कुटीर उद्योग के विनाश तथा अनौद्योगिकरण और आर्थिक दोहन के कारण एक और जहाँ देश का धन इंग्लैंड जाकर भारत के लिए अनुत्पादक बनता जा रहा था, वहीं जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा जो अब तक जीवन निर्वाह के लिए कुटीर उद्योगों पर निर्भर था, कृषि पर निर्भर हो गया। पहले से जनसंख्या के बोझ से लदी कृषि की बदहाली और बढ़ने लगी। बंगाल की दीवानी के अधिकार प्राप्त होने तथा कालांतर में लगभग संपूर्ण भारत में राजनीतिक प्रभुत्व की स्थापना के बाद कंपनी का ज़ोर अधिक से अधिक राजस्व वसूल करने पर था। यही कारण था कि भारत में जितने प्रकार की राजस्व प्रणालियाँ स्थायी रैयतवाड़ी, महलवाड़ी, तालुकेदारी इत्यादि प्रचलित थीं, वो सभी किसानों के लिए उत्पीड़क सिद्ध हो रही थीं। पृष्ठ दो सौ छप्पन। सरकार का राजस्व अदा करने और विभिन्न सामंती करों की अदायगी के बाद जो बचता था, वो उसके तथा परिवार के जीवन निर्वाह के लिए भी पर्याप्त नहीं होता था। अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति तथा सामाजिक कार्यों के लिए उसे महाजनों से ऊँची ब्याज दर पर कर्ज लेना पड़ता था। भारतीय किसान ऋणों के जाल में फंसा हुआ था और वो कर्ज का बोझ लिए पैदा होता था और उसे चुकाए बिना अपनी संतान के लिए छोड़कर मर जाता था। ग्रामीण ऋणों के बारे में 1925 में एम एल डार्लिंग ने 625 करोड़, उन्नीस में केंद्रीय बैंकिंग कमेटी ने 900 करोड़ तथा उन्नीस में कृषि ऋण विभाग ने 1800 करोड़ रुपए का अनुमान लगाया था।
परिणाम स्वरूप किसानों की ज़मीन सूदखोर महाजनों और ऋणदाता जमींदारों के हाथ में सिमटती जा रही थी। किसान या तो भूमिहीन होते जा रहे थे या ज़मीन छोटी और अलाभकर जोतों में बंटती जा रही थी। उत्तर प्रदेश में ये प्रति काश्तकार 2.5 एकड़, बंगाल में 3.1 एकड़ तथा पंजाब में 9.2 एकड़ थी। अठारह में जहाँ भूमिहीन मजदूरों की संख्या खेती पर निर्भर जनसंख्या का एक बटा पाँच या बीस प्रतिशत थी, वहीं 1931 की जनगणना में कृषि पर निर्भर जनसंख्या का एक बटा तीन या तैंतीस प्रतिशत हो गई। भूमि पर अधिकार छिनते जाने, शासन द्वारा किसान विरोधी भूमि राजस्व व्यवस्था लागू करने, ग्रामीण ऋणग्रस्तता और भूमि पर बढ़ते जनसंख्या दबाव के कारण किसानों में असंतोष लगातार बढ़ता जा रहा था। किसान साल के छह से नौ महीने बेकार रहने को अभिशप्त था तथा उसके श्रम का और कोई सार्थक उपयोग संभव नहीं था। उन्नीस दशमलव दो किसानों के स्थानीय संगठनों का निर्माण तथा उनके संघर्ष। किसानों में बढ़ रहे असंतोष का कोई सार्थक विस्फोट इसलिए संभव नहीं हो पा रहा था कि वे गरीब तथा असंगठित थे, परंतु स्थानीय स्तर पर वे संगठित भी हो रहे थे और अपने शासकों तथा उनके सहायक प्रशासन के विरुद्ध संघर्ष भी कर रहे थे। इस प्रकार के स्थानीय किसान संघर्षों का क्रम 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में ही प्रारंभ हो गया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद हुए इस प्रकार के स्थानीय किसान संघर्षों में अठारह सौ उनसठ साठ का नील आंदोलन, अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर का पाबना विद्रोह और 1875 का दक्षिण भारत का किसान विद्रोह प्रमुख है। विद्रोह के पूर्व हुए संथाल विद्रोह तथा बिरसा मुंडा का विद्रोह भी स्थानीय किसान संघर्षों की कोटि में आते हैं। बीसवीं शताब्दी में कृषि की बदहाली और अकालों की निरंतरता में वृद्धि के कारण किसानों का असंतोष विस्फोटक बिंदु तक पहुँचता जा रहा था। शताब्दी के प्रारंभ से ही स्थानीय स्तर पर किसान संगठित हो रहे थे और अपने शोषकों तथा प्रशासन के विरुद्ध संघर्ष के लिए लामबद्ध हो रहे थे। इस प्रकार के कुछ स्थानीय किसान संघर्षों का वर्णन हम आगे करेंगे। पृष्ठ दो सौ सत्तावन, उन्नीस दशमलव दो दशमलव एक, पंजाब। शताब्दी की शुरुआत में ही पंजाब के किसान विभिन्न कारणों से उत्तेजित थे। पिछले तेरह वर्षों से फ़सलों की खराबी के कारण उनकी आर्थिक स्थिति दयनीय होती जा रही थी और सरकार द्वारा 1906 के अंत में भूमि कर और सिंचाई की दरों में वृद्धि ने न केवल किसानों, वरन भूस्वामियों को भी उत्तेजित किया। पंजाब के क्रांतिकारी नेता तथा शहीद भगत सिंह के चाचा अजीत सिंह ने फरवरी 1907 में भारतीय देशभक्त एसोसिएशन नामक संस्था का गठन कर किसानों को संगठित किया तथा किसानों के व्यापक असंतोष को अभिव्यक्ति देने के लिए बड़ी बड़ी सभाएँ आयोजित की गईं।
सात अप्रैल 1907 को बारी दोआब के सिंचाई कर में वृद्धि के विरुद्ध लाहौर ज़िले में बारह हज़ार किसानों की विशाल सभा आयोजित की गई। इस सभा में किसान स्वाभिमान को जागृत करने के उद्देश्य से पढ़ी गई कविता, पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभाल ओए, किसानों में बहुत लोकप्रिय हुई और किसान आंदोलन का प्रतीक बन गई। सभा के वक्ताओं को पुलिस द्वारा आतंकित करने के प्रयास से शहर में तनाव पैदा हो गया तथा तीन हज़ार लोगों ने सड़कों पर प्रदर्शन किया। रेलवे वर्कशॉप के मजदूरों ने अपने औज़ार रखकर उनका समर्थन किया तथा 2 मई को निकले सात हज़ार के जुलूस को भंग करने के लिए सेना बुलानी पड़ी। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार अप्रैल तथा मई 1907 में पंजाब के विभिन्न भागों में किसानों की 28 सभाएँ आयोजित की गईं। सेना के पंजाबी सैनिकों में भी असंतोष के चिन्ह होने की खबर सरकारी गुप्तचरों द्वारा दी गई। अंततः आंदोलन के प्रमुख नेता अजीत सिंह तथा लाला लाजपत राय को गिरफ़्तार कर बर्मा निष्कासित कर दिया गया, जिसके विरोध में स्थान स्थान पर हड़तालें तथा विरोध प्रदर्शन आयोजित किए गए। उन्नीस दशमलव दो दशमलव दो चंपारण। दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटने के बाद मोहनदास करमचंद गांधी ने अपने निष्क्रिय प्रतिरोध तथा सत्याग्रह की जिस तकनीक का परीक्षण स्थानीय स्तर पर किया, उसमें चंपारण तथा खेड़ा के किसान आंदोलन प्रमुख थे। चंपारण के नील उत्पादक किसानों पर यूरोपीय मालिकों के अत्याचार, ज़बरदस्ती और शोषण के विरुद्ध वहाँ के किसान नेता राजकुमार शुक्ल संघर्ष का प्रयत्न कर रहे थे। उन्होंने कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में गांधी से मिलकर उनसे किसानों के पक्ष में हस्तक्षेप का आग्रह किया। गांधी ने किसानों से मिलकर उनका पक्ष सुना और चंपारण से वापस जाने के सरकारी आदेश को मानने से इनकार किया। अंततः सरकार द्वारा गठित एक समिति, जिसमें वे भी एक सदस्य थे, ने किसानों के पक्ष को उचित ठहराया और तीन कठिया प्रथा के बदले बढ़ी हुई लगान का 25 प्रतिशत किसानों को वापस कराने का निर्णय किया। ये किसानों की सीमित सही, परंतु निर्णायक विजय थी। उन्नीस दशमलव दो दशमलव तीन खेड़ा, इस संघर्ष में किसान फ़सलों की खराबी के कारण राजस्व वसूली स्थगित करने की मांग कर रहे थे, परंतु सरकार इस पर राज़ी नहीं थी। गांधी और विट्ठल भाई पटेल ने पूरी छानबीन के बाद कहा कि फ़सल साधारण फ़सल की एक चौथाई से भी कम हुई है, अतः राजस्व संहिता के प्रावधानों के अंतर्गत पूरा राजस्व माफ़ होना किसानों का हक है। गांधी की अध्यक्षता वाली गुजरात सभा ने सरकार के सामने किसानों के पक्ष में याचिका प्रस्तुत की तथा विट्ठल भाई पटेल ने बम्बई काउंसिल में सरकार से अपने प्रावधानों को ईमानदारी से लागू करने का निवेदन किया, परंतु सरकार पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। गांधी ने उन किसानों से भी जो लगान देने में समर्थ थे, उसे न चुकाने का आग्रह किया।
पृष्ठ दो सौ अट्ठावन। सरकार की ओर से दमनकारी उपायों से राजस्व वसूल किया जा रहा था और उनके जानवर तथा ज़मीन कुर्क किए जा रहे थे। अंततः सरकार तथा किसान प्रतिनिधियों के बीच बातचीत में इस बात पर सहमति हो गई कि धनी पाटीदार या पटेल किसान जो लगान चुकाने में समर्थ हैं, अपना लगान अदा कर देंगे, परंतु गरीब किसानों को इससे छूट मिल जाएगी। उन्नीस दशमलव दो दशमलव चार अकाली मोर्चा। ये धार्मिक भावना लिए एक किसान आंदोलन था, जिसमें मुख्यतः सिख किसानों की भागीदारी थी। गुरुद्वारों के पास बहुत ज़मीन थी, जो संपूर्ण सिख समाज की मानी जाती थी। परंतु कालांतर में सरकार के समर्थन से गुरुद्वारों के महंत जमींदार बन गए और इसका इस्तेमाल अपनी व्यक्तिगत संपत्ति की तरह करने लगे। अकाली आंदोलन इसी प्रवृत्ति के विरुद्ध लड़ने के लिए पैदा हुआ था, जिसमें कांग्रेस, क्रांतिकारी तथा साम्यवादी विचार के लोग भी जुड़ गए थे। अकाली गुरुद्वारों की सामाजिक भूमि पर कब्जा करने के लिए आगे बढ़े और महंतों ने अपने किराए के गुंडों से उन्हें रोकने का प्रयत्न किया। फरवरी 1921 में उन्होंने लाहौर के ननकाना में लगभग 200 निहत्थे सिखों की हत्या करवा दी। 1922 में अमृतसर से 10 किलोमीटर दूर गुरु का बाग में अकालियों तथा महंतों के गुंडों के बीच हुए संघर्ष में पुलिस ने महंतों के पक्ष में निशस्त्र आंदोलनकारियों पर गोली चलाई, जिसमें कई लोग घायल हुए तथा सैकड़ों लोगों को गिरफ़्तार किया गया। 1923 के प्रारंभ में ही आंदोलन के नेतृत्व में मतभेद पैदा हो जाने के कारण ये बिना किसी सार्थक उपलब्धि के समाप्त हो गया। उन्नीस दशमलव दो दशमलव पाँच मोपला विद्रोह। ये मूलतः एक किसान आंदोलन था, जिसे अपने साम्राज्यवाद तथा सामंत विरोधी चरित्र के बावजूद सांप्रदायिक संघर्ष समझा गया। यहाँ तक कि गांधी ने भी इसे मोपला पागलपन की संज्ञा दी, क्योंकि मालाबार अर्थात वर्तमान केरल में शोषक जमींदार अधिसंख्य हिंदू थे और किसान बहुसंख्यक मुसलमान। अप्रैल 1920 में मंजेरी में आयोजित मालाबार जिला कांग्रेस सम्मेलन में खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया गया तथा जमींदार किसान संबंधों का निर्धारण करने और किसानों का शोषण रोकने के लिए कानून बनाने की मांग की गई। खिलाफत तथा किसान आंदोलन के लगातार ज़ोर पकड़ने से अंग्रेज़ी सरकार बौखला सी गई थी। मौलाना आज़ाद ने इस क्षेत्र का दौरा कर आंदोलन का समर्थन किया। 18 फरवरी 1921 को खिलाफत आंदोलन तथा कांग्रेस के सभी प्रमुख नेता याकूब हसन, मोइनुद्दीन कोया, गोपाल मेनन और माधवन नायर गिरफ़्तार कर लिए गए, जिससे आंदोलन का नेतृत्व स्थानीय मोपला नेताओं के हाथ में चला गया, जिसमें तिरुरंगगाड़ी मस्जिद के इमाम अली मुसलियार प्रमुख थे।
जब उनकी गिरफ्तारी के लिए मस्जिद पर छापा मारा गया तथा उनके न मिलने पर तीन कार्यकर्ताओं को गिरफ़्तार कर लिया गया, ये अफवाह फैलने पर कि मस्जिद को अपवित्र किया गया है, भोपला तिरुरंगाड़ी में इकट्ठा होने लगे तथा विरोध प्रदर्शन प्रारंभ किया। इस निहत्थे भीड़ पर पुलिस द्वारा गोली चलाने पर, जिसमें कई लोग मारे गए, के बाद हिंसात्मक संघर्ष शुरू हो गया। सरकारी दफ्तरों, रबड़ बागान के विदेशी मालिकों तथा जमींदारों पर हमले प्रारंभ हो गए। कुछ विद्रोही नेता, जिनमें कुन मोहम्मद हाजी प्रमुख थे, इस बात का ध्यान रखा कि अकारण किसी हिंदू जमींदार पर हमला या उसकी संपत्ति का विनाश न किया जाए। पृष्ठ दो सौ उनसठ। यदि कोई विद्रोही ऐसा करता तो उसे दंड दिया जाता और सरकार समर्थक मोपला जमींदारों को भी सजा दी गई। सरकार के दमन और सांप्रदायिक भावना भड़काने के कारण अधिसंख्य हिंदू आंदोलन के विरोधी तथा सरकार के समर्थक बन गए। मोपला विद्रोह के नेता भी सांप्रदायिक भावना से ग्रस्त होते गए और हिंदुओं पर अकारण हमले तथा हत्या की घटनाएँ बड़ी संख्या में होने लगीं, जिससे आंदोलन का जन समर्थन घटने लगा और उसकी सांप्रदायिकता ने उसे अलग थलग कर दिया। दिसंबर 1921 तक आंदोलन का पूरी तरह दमन कर दिया गया। इसमें सरकारी आंकड़ों के अनुसार 2337 विद्रोही मारे गए तथा एक घायल हुए, परंतु गैर सरकारी अनुमानों के अनुसार 10,000 से अधिक लोगों की मृत्यु हुई। 45,404 विद्रोही या तो पकड़े गए या आत्मसमर्पण कर दिया। इस प्रकार घोर दमन के बीच ये किसान आंदोलन, जिसे भ्रमवश गांधी ने सांप्रदायिक संघर्ष समझा था, समाप्त हो गया और मोपला बाद के किसान आंदोलन में भी शामिल नहीं हुए। उन्नीस दशमलव दो दशमलव छह उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के अवध क्षेत्र में होम रूल लीग के कार्यकर्ताओं ने किसानों के एक संगठन किसान सभा का गठन किया। फरवरी 1918 में गौरीशंकर मिश्र, इंद्रनारायण द्विवेदी तथा मदन मोहन मालवीय के प्रयास से उत्तर प्रदेश किसान सभा का गठन हुआ तथा द्विवेदी ने नई संवैधानिक व्यवस्था में किसान हितों का ध्यान रखने के लिए सरकार को एक याचिका प्रस्तुत की। जून 1919 तक प्रदेश की 173 तहसीलों में किसान सभा की 450 शाखाएँ गठित की गईं। किसान प्रतिनिधियों ने 1918 के दिल्ली तथा 1919 के अमृतसर कांग्रेस अधिवेशन में बड़ी संख्या में भाग लिया। 1919 के अंतिम दिनों में किसानों का संगठित विद्रोह प्रतापगढ़, फैजाबाद, रायबरेली आदि जिलों में प्रारंभ हो गया, जिसका नेतृत्व बाबा रामचंद्र, महाराष्ट्र के ब्राह्मण संन्यासी जानकीदास, दुर्गापाल सिंह तथा झिंगुरी सिंह आदि कर रहे थे।
बाबा रामचंद्र में संगठन की अपार क्षमता थी और रामचरित मानस की चौपाइयों के माध्यम से उन्होंने किसानों को अन्याय तथा अत्याचार का प्रतिकार करने के लिए प्रेरित किया। जून 1920 में उन्होंने जौनपुर तथा प्रतापगढ़ के किसानों के जत्थे के साथ इलाहाबाद में जवाहरलाल नेहरू से भेंट की तथा किसानों की हालत देखने का अनुरोध किया। जून तथा अगस्त के बीच नेहरू ने कई बार अवध के ग्रामीण इलाकों का दौरा कर किसान सभा के स्थानीय कार्यकर्ताओं से संपर्क स्थापित किया। किसान नेता बाबा रामचंद्र की झूठे आरोप में गिरफ्तारी के बाद किसानों ने प्रतापगढ़ जेल को घेर लिया और सरकार को उन्हें छोड़ने पर बाध्य होना पड़ा। जनवरी 1921 में संघर्ष ने हिंसात्मक रूप ग्रहण कर लिया। जमींदारों, तालुकेदारों के घरों तथा गोदामों पर हमले कर उन्हें लूट लिया गया। इस संघर्ष में रायबरेली जेल में बंद किसान नेताओं जानकीदास तथा रामचंद्र को छुड़ाने के लिए इकट्ठा किसानों की उग्र तथा हिंसात्मक भीड़ पर पुलिस ने गोली चलाई, जिसमें कई किसान मारे गए। इसका वर्णन करते हुए अपनी आत्मकथा में जवाहरलाल नेहरू ने लिखा, जैसे ही मैं नदी के पुल के पास पहुँचा, मैंने गोली चलने की आवाजें सुनी। मुझे सेना ने पुल पर रोक लिया। वहाँ बहुत से किसान गोली चलने से मारे गए। उन्होंने उन लोगों की आज्ञा मानने से इनकार कर दिया, जिनका वे विश्वास नहीं करते थे। नेताओं की गिरफ्तारी तथा घोर दमन के बीच ये आंदोलन धीरे धीरे समाप्त हो गया। पृष्ठ 260। 1921 के अंत तथा 1922 के प्रारंभ में सुल्तानपुर, बहराइच, हरदोई तथा सीतापुर में किसानों के अन्य संगठन एका संघ का गठन हुआ, जिसके नेता छोटी जातियों के किसान शाहरेब और मदारी पासी थे। ये आंदोलन अधिक संगठित, जुझारू और हिंसात्मक था, जिसे सरकार ने डकैतों की कार्यवाही बताया तथा घोर दमन किया। उन्नीस दशमलव दो दशमलव सात बारदोली। सूरत, गुजरात के बारदोली तालुके में 1928 में लगान बंदी का आंदोलन प्रारंभ किया गया। 1926 में बंबई सरकार ने राजस्व में 30 प्रतिशत की वृद्धि कर दी थी। कांग्रेस की जाँच समिति ने इस वृद्धि को अनुचित तथा उत्पीड़क बताया तथा Young India, Navjivan, Bombay Chronicle, Deshbandhu, Maratha आदि समाचार पत्रों ने भी इसके विरुद्ध लेख तथा संपादकीय प्रकाशित किए। संवैधानिक संघर्ष में आस्था रखने वाले लोगों ने विधान परिषद में ये मामला उठाया तथा जुलाई 1927 में सरकार ने वृद्धि 30 प्रतिशत के स्थान पर लगभग 22 प्रतिशत करने की घोषणा की, जिससे कोई भी संतुष्ट नहीं हुआ। उन्होंने किसानों से उतना ही लगान देने का आग्रह किया जितना वे पहले से दे रहे थे।
कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने किसानों से लगान देना बंद करने का अनुरोध किया। वल्लभ भाई पटेल ने गांधी की अनुमति से 60 गाँवों के किसान प्रतिनिधियों की बैठक आयोजित की तथा 5 फरवरी 1928 को जिस दिन से बढ़ा लगान देय था, बारदोली में एक बैठक बुलाकर किसानों को प्रस्तावित आंदोलन के खतरों से परिचित कराया। 12 फरवरी को किसानों ने ईश्वर और खुदा के नाम पर लगान न अदा करने की शपथ ली। सरकार इस आंदोलन के दमन में सारी सीमाओं का अतिक्रमण कर रही थी, परंतु किसान इसके बीच भी अविचलित रहे। ढुलमुल किसानों का सामाजिक बहिष्कार किया गया। बम्बई विधान परिषद के कई सदस्यों ने त्याग पत्र दे दिया। अंत में सरकार ने इस समस्या पर विचार करने के लिए न्यायिक अधिकारी बूमफील्ड तथा राजस्व अधिकारी मैक्सवेल की एक समिति गठित की, जिसने समस्या के सभी पहलुओं का अध्ययन कर अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में प्रस्तुत अपनी रपट में 30 प्रतिशत के स्थान पर राजस्व में 6.03 प्रतिशत की वृद्धि का प्रस्ताव किया। पूरे देश में बारदोली के किसानों की विजय से एकजुटता व्यक्त करने के लिए बारदोली दिवस मनाया गया तथा सभाएँ आयोजित की गईं। 19.3 अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना, विस्तार, संविधान तथा कार्यक्रम। बीसवीं शताब्दी के दूसरे तथा तीसरे दशक में स्थानीय किसान संगठनों के निर्माण और उनके नेतृत्व में हुए संघर्षों की स्थानीय प्रकृति तथा घोर सरकारी दमन के कारण उन्हें बहुत सफलता प्राप्त नहीं हो सकी थी। देश की राजनीतिक तथा आर्थिक परिस्थिति विषम थी। बहुवर्गीय संगठन होने के कारण कांग्रेस संगठन के रूप में किसानों के किसी वर्गीय आंदोलन का नेतृत्व नहीं करना चाहती थी, क्योंकि इससे उसके जमींदार समर्थकों तथा सदस्यों के नाराज होने का डर था। उन्नीस सौ उनतीस की विश्वव्यापी मंदी के दौर में कृषि उत्पादों का मूल्य निरंतर कम होता जा रहा था और किसान जीवनोपयोगी सामग्री खरीदने में भी असमर्थ होते जा रहे थे। उत्तर प्रदेश में किसान सभा, मालाबार में कृषक संघम, पंजाब में कीर्ति किसान पार्टी, बंगाल में मुजफ्फर अहमद के नेतृत्व में किसान संगठन, आंध्र में एनजी रंगा की भारतीय किसान परिषद और आंध्र जमीन रैयत एसोसिएशन आदि किसानों को संगठित करने और उनकी स्थानीय समस्याओं पर संघर्ष करने का काम कर रहे थे। पृष्ठ दो सौ इकसठ। देश के राजनीतिक परिदृश्य पर बहुत से नए तथा सार्थक परिवर्तन हो रहे थे। अक्टूबर 1934 में बंबई में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हो चुका था, जिसमें Acharya Narendra Dev, Jayaprakash Narayan, doctor Ram Manohar Lohia, E M S Namboodiripad, P Sundarayya, Achyut Patwardhan, N G Ranga, Minoo Masani आदि शामिल थे। ये पार्टी कांग्रेस के समानांतर नहीं, उसके सहयोगी संगठन के रूप में कांग्रेस की परिधि में ही काम कर रही थी, परंतु उसका आर्थिक दृष्टिकोण कांग्रेस के स्थापित दृष्टिकोण से अलग था।
वो वर्गीय संगठनों के निर्माण तथा वर्गीय आंदोलनों का नेतृत्व करने और कांग्रेस का आर्थिक दृष्टिकोण बदलने की पक्षधर थी। 16 फरवरी 1936 को कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के प्रमुख नेताओं की मेरठ में हुई बैठक में, जिसमें वामपंथी विचारों के अन्य नेताओं ने भाग लिया था, किसानों की समस्याओं और उनकी बदहाली पर व्यापक विचार विमर्श के बाद किसानों के एक अखिल भारतीय संगठन के निर्माण की अनिवार्यता को रेखांकित किया गया तथा प्रोफेसर एन जी रंगा और जयप्रकाश नारायण को विभिन्न प्रांतों के किसान संगठनकर्ताओं से बातचीत कर अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का सम्मेलन आयोजित करने का दायित्व सौंपा गया। इस निर्णय के अनुसार अप्रैल 1936 में लखनऊ में कांग्रेस के विशेष अधिवेशन के अवसर पर विभिन्न प्रांतों के किसान प्रतिनिधियों का सम्मेलन आयोजित किया गया। सम्मेलन में भाग लेने वालों में स्वामी सहजानंद सरस्वती, बिहार, एन जी रंगा, आंध्र, इंदुलाल याज्ञिक, गुजरात, मोहनलाल गौतम, उत्तर प्रदेश, के एम अशरफ, उत्तर प्रदेश, सोहन सिंह जोश तथा अहमद दीन, पंजाब, कमल सरकार और सुधीन प्रामाणिक, बंगाल तथा जयप्रकाश नारायण एवं doctor Ram Manohar Lohia Congress socialist party संगठन प्रमुख थे। इस प्रकार हम देखते हैं कि स्थापना सम्मेलन में ही भारत के लगभग सभी प्रमुख भागों के किसान नेता और संगठनकर्ता उपस्थित थे। 11 अप्रैल 1936 के आरंभ में हुए सम्मेलन में मोहनलाल गौतम ने स्वागत समिति के अध्यक्ष के रूप में आगत प्रतिनिधियों का स्वागत किया। कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू ने किसान कांग्रेस की स्थापना का स्वागत किया और सबसे उत्पीड़ित किसानों के संघर्ष के साथ एकजुटता व्यक्त की। सम्मेलन के अध्यक्ष स्वामी सहजानंद ने भारत में किसानों की दुर्दशा पर विस्तार से प्रकाश डालते हुए वर्तमान भूमि राजस्व प्रणाली की कटु आलोचना की। उन्होंने कहा कि जमींदारी प्रथा समस्त बुराइयों की जड़ है। किसान सब कुछ पैदा करता है, परंतु अपने उपयोग के लिए कुछ भी नहीं बचा पाता। उन्होंने बंगाल का उदाहरण देकर बताया कि जमींदार किसानों से 18 करोड़ राजस्व वसूल करते हैं, परंतु सरकार को केवल तीन करोड़ ही अदा करते हैं। सोहन सिंह जोश ने जमींदारी प्रथा की समाप्ति और साम्राज्यवाद के विरुद्ध संघर्ष तेज करने का आह्वान किया। पृष्ठ दो सौ बासठ। उन्नीस दशमलव तीन दशमलव एक स्थापना सम्मेलन के प्रमुख प्रस्ताव। सम्मेलन में पारित प्रमुख प्रस्तावों में निम्न बातें कही गईं। क, किसान कांग्रेस का उद्देश्य किसानों, मजदूरों और अन्य शोषित वर्गों को पूर्ण आर्थिक तथा राजनीतिक स्वतंत्रता दिलाना है। उसका मुख्य कार्य तात्कालिक राजनीतिक तथा आर्थिक मांगों के लिए लड़ने वाले संगठन का निर्माण करना होगा, जिससे उत्पीड़न का विरोध करने वालों की राष्ट्रीय आंदोलन में हिस्सेदारी सुनिश्चित की जा सके और भारत की पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त की जा सके।
ख, विभिन्न प्रांतों में लागू अलग अलग तरह की राजस्व प्रणालियाँ जैसे जमींदारी, उड़ीसा, बंगाल, बिहार, मद्रास और असम, तालुकेदारी, उत्तर प्रदेश तथा गुजरात, मालगुजारी, मध्य प्रांत, जेनमी, मालाबार, ब्रिटिश सरकार द्वारा संरक्षित और समर्थित है तथा किसानों के लिए अनैतिक शोषक और उत्पीड़क है। ऐसे सभी प्रकार के भूमि स्वामित्व समाप्त कर भूमि के समस्त अधिकार किसानों के पास होने चाहिए। ग, रैयतवाड़ी क्षेत्रों में जहां किसान सीधे सरकार को राजस्व अदा करते हैं, लगान बहुत अधिक है, जो किसानों की बढ़ती निर्धनता का कारण है। इसे समाप्त कर टैक्सेशन कमेटी की संस्तुतियों के आधार पर 500 या इससे अधिक आमदनी पर क्रमशः वृद्धि वाला भूमि राजस्व निर्धारित किया जाना चाहिए। सम्मेलन ने किसान घोषणा पत्र का बुनियादी प्रारूप तैयार किया, जिसे अंतिम रूप देकर अखिल भारतीय किसान समिति की बंबई बैठक में अगस्त 1936 में पारित किया गया। सम्मेलन ने समय समय पर किसान बुलेटिन प्रकाशित करने का निश्चय किया, जिसके संपादन के दायित्व गुजरात के किसान नेता इंदुलाल याज्ञिक को सौंपा गया। स्थापना सम्मेलन में स्वामी सहजानंद सरस्वती को अध्यक्ष तथा प्रोफेसर एन जी रंगा को महासचिव चुना गया। अखिल भारतीय किसान समिति की बैठक अगस्त 1936 में बंबई में हुई, जिसमें किसान घोषणा पत्र को अंतिम रूप देकर प्रकाशित किया गया। इसकी मूल मांगों में लखनऊ सम्मेलन में पारित तीनों प्रस्तावों के अतिरिक्त ग्रामीण ऋण की समस्या के जमींदारों, साहूकारों के हाथ में किसानों के शोषण का प्रमुख हथियार बताया गया तथा सरकार से सभी पुराने कर्जों को रद्द कर एक ऐसे तंत्र का निर्माण करने को कहा गया जो किसानों के लिए आसान शर्तों पर ऋण की व्यवस्था करें। समिति ने भूमिहीन तथा पाँच एकड़ से कम जोत वाले किसानों को सहकारी आधार पर कृषि के लिए ऐसी जमींदारी की जमीनें लगभग एक तिहाई देने की मांग की, जिस पर कृषि कार्य नहीं हो पाता और वो अनुपयोगी और अनुत्पादक रह जाती है। स्थापना सम्मेलन में ही संगठन के लिए एक संविधान निर्माण समिति गठित की गई। किसान समिति की बंबई बैठक के बाद 16 अगस्त 1936 को अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती ने पत्रकार वार्ता में सभी किसानों तथा किसान कार्यकर्ताओं से 1 सितंबर को पूरे देश में किसान दिवस मनाने का आह्वान किया, जिसमें सभाओं में लखनऊ सम्मेलन तथा बंबई बैठक के प्रस्तावों के संबंध में किसानों में चेतना जागृत की जा सके। पृष्ठ दो सौ तिरसठ। उन्नीस दशमलव तीन दशमलव दो फैजपुर किसान कांग्रेस। किसान कांग्रेस का ढांचा तो तैयार हो गया था, लेकिन इसका कोई निश्चित स्वरूप तथा संगठन नहीं बन सका था। दिसंबर 1936 के अंतिम दिनों में महाराष्ट्र के फैजपुर में कांग्रेस का दूसरा सम्मेलन 25-26 दिसंबर को संपन्न हुआ, जिसकी अध्यक्षता नवनिर्वाचित अध्यक्ष प्रोफेसर एन जी रंगा ने की।
करीब 500 किसानों ने 200 मील दूर मनमाड़ से 1 दिसंबर को बीएम भुस्कुटे तथा जे बुखारी के नेतृत्व में मार्च आरंभ किया और रास्ते के गांवों में सभा करते और संगठन के उद्देश्यों के बारे में चेतना जगाते 25 दिसंबर को फैजपुर पहुँचे, जहाँ कांग्रेस अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू, एम एन राय, आचार्य नरेंद्र देव, स्वामी सहजानंद, रंगा, जेपी डांगे तथा मीनू मसानी आदि नेताओं ने उनका स्वागत किया। किसान कांग्रेस के सम्मेलन में 1935 के भारत सरकार अधिनियम को साम्राज्यवादियों का हित रक्षक बताकर उसका विरोध किया गया। स्पेन के फासिस्ट विरोधी संघर्ष का समर्थन करते हुए उसमें लड़ रहे किसान मजदूरों और बुद्धिजीवियों के संघर्ष से एकजुटता व्यक्त की गई। बम्बई बैठक में पारित किसान घोषणा पत्र पर आधारित कांग्रेस के कृषि कार्यक्रम फैजपुर एग्रेरियन प्रोग्राम, जो 1937 के चुनावों में कांग्रेस के घोषणा पत्र के प्रमुख भाग के रूप में प्रचारित हुआ, को प्रगतिशील कार्यक्रम मानते हुए उसका समर्थन किया गया। इस कार्यक्रम के अनुसार एक वर्तमान परिस्थितियों के अनुसार लगान तथा राजस्व निर्धारित कर में कम से कम 50 प्रतिशत की कमी की जाए। दो अनुत्पादक जोतों को लगान तथा राजस्व से मुक्त रखा जाए। तीन कृषि की आमदनी का हिसाब लगाकर एक सीमा से अधिक आय पर आयकर तथा मृत्यु कर लगाया जाए। चार, नहरों से सिंचाई की दर में काफी कमी की जाए। पाँच, सभी प्रकार के सामंती करों, नजराना, बेगार पर तत्काल रोक लगाई जाए और लगान से अधिक राजस्व मांगना अवैधानिक घोषित किया जाए। छह, भूमि पर किसानों का स्वामित्व स्थायी बनाया जाए। सात, सभी खेतों को एकत्रित कर चकबंदी कराई जाए और सहकारी कृषि के लिए प्रयास किए जाएँ। आठ, ग्रामीण ऋणों का सिर तोड़ बोझ समाप्त किया जाए। इसकी जाँच के लिए विशेष आयोग बनाए जाएँ तथा किसानों की अदा करने की सामर्थ्य से बाहर ऋण को समाप्त किया जाए। ऋणों की वसूली तुरंत रोक दी जाए तथा सस्ते ब्याज पर ऋण सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाएँ। नौ, सभी प्रकार का बकाया लगान समाप्त किया जाए। दस, गाँवों में सार्वजनिक चरागाहों की व्यवस्था की जाए। तालाबों, कुओं और जंगलों पर जन अधिकारों को मान्यता देकर उनका अतिक्रमण करने वालों को दंडित किया जाए। ग्यारह, किसानों की बेदखली संबंधी नियमों में परिवर्तन किया जाए और बकाया लगान उसी प्रकार वसूल किया जाए जैसे सरकार जमींदारों से मालगुजारी का बकाया वसूल करती है, अर्थात चल संपत्ति को बेचकर तथा जमीन अस्थायी रूप से दूसरे को लीज पर देकर।
पृष्ठ दो सौ चौसठ। बारह, किसानों के मकान बनाने तथा पेड़ लगाने के अधिकार को मान्यता दी जाए और उन्हें अपने बनाए मकानों तथा लगाए पेड़ों का पूर्ण स्वामी स्वीकार किया जाए। तेरह, किसानों और कृषि मजदूरों की जीवन निर्वाह योग्य मजदूरी तथा काम करने योग्य उचित स्थितियों की रक्षा हेतु प्रावधान किए जाएँ। चौदह, किसान संघों को उत्साहित किया जाए और उनको मान्यता दी जाए। इस प्रकार रंगा को अध्यक्ष चुनने के अतिरिक्त स्वामी सहजानंद को महासचिव तथा इंदुलाल याज्ञिक, बंकिम मुखर्जी तथा बीपीएल बेदी को संयुक्त सचिव चुना गया। उन्नीस दशमलव तीन दशमलव तीन संगठन के संविधान तथा झंडे का निर्णय। अखिल भारतीय किसान कमेटी की बैठक 14 जुलाई 1937 को गया, बिहार के नियामतपुर में हुई। संविधान निर्माण हेतु गठित उपसमिति ने इस बैठक में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। इसमें संगठन का नाम अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के स्थान पर अखिल भारतीय किसान सभा करने की संस्तुति की गई, जिसे कमेटी ने स्वीकार किया। संविधान के संबंध में निर्णय किया गया कि ये किसानों का संगठन होगा, जो विभिन्न स्तरों, प्रदेशों, जिलों, तहसीलों इत्यादि में इसी नाम से काम करेगा। इसकी काउंसिल तथा समितियाँ विभिन्न स्तरों पर निर्वाचित संस्थाएँ होंगी, जिसका चुनाव प्रतिनिधि सम्मेलनों में सामान्य सदस्य करेंगे। नियामतपुर बैठक में संगठन के आधिकारिक झंडे के रूप में लाल झंडे के प्रयोग पर विचार किया गया, जिसका प्रयोग कई प्रांतीय संगठन अब तक कर रहे थे, परंतु इस संबंध में कोई औपचारिक निर्णय नहीं किया जा सका। किसान कमेटी की अगली बैठक 27-28 अक्टूबर 1937 को कलकत्ता में हुई, जिसमें झंडे के बारे में औपचारिक फैसला किया गया। झंडा लाल कपड़े का आयताकार कपड़ा था, जिस पर हसिया और हथौड़ा का निशान अंकित था। बाद में नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में हथौड़े को इससे हटा दिया गया। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के गठन के बाद ही सभी प्रांतीय संगठनकर्ताओं तथा प्रमुख कार्यकर्ताओं को ये निर्देश दिया गया था कि वे अपने स्थानीय संगठनों को इस अखिल भारतीय संगठन से संबद्ध कर दें। अधिकतर प्रदेशीय संगठनों ने अपने संगठनों को इस अखिल भारतीय संगठन से संबद्ध कर दिया था। उत्तर प्रदेश के प्रांतीय संगठन ने 1938 में सबसे देर से अपने को अखिल भारतीय किसान सभा में संबद्ध किया। उन्नीस दशमलव चार किसान सभा के सम्मेलन 1936 से उन्नीस सौ इक्यावन तथा पारित प्रमुख प्रस्ताव। अखिल भारतीय किसान सभा के अप्रैल 1936 में हुए स्थापना सम्मेलन और दिसंबर 1936 में हुए फैजपुर सम्मेलन की चर्चा हम पहले कर चुके हैं।
उन्नीस दशमलव चार दशमलव एक कौमिल्ला अधिवेशन। फैजपुर सम्मेलन के बाद अखिल भारतीय किसान सभा का अगला राष्ट्रीय सम्मेलन त्रिपुरा ज़िले, तत्कालीन बंगाल प्रदेश के कौमिल्ला नामक स्थान में 11 से 14 मई 1938 तक हुआ, जिसकी अध्यक्षता नवनिर्वाचित अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती, वर्तमान महामंत्री ने की। ये किसान सभा के सदस्यों द्वारा विधिवत निर्वाचित प्रतिनिधियों का पहला राष्ट्रीय सम्मेलन था, जो 5.46 लाख सदस्यों का प्रतिनिधित्व करता था। ये सदस्य बिहार, पंजाब, बंगाल, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, सुरमा घाटी, असम, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात तथा महाराष्ट्र का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। पृष्ठ दो सौ पैंसठ। सम्मेलन के प्रारंभ में वर्तमान महामंत्री स्वामी सहजानंद ने विभिन्न प्रदेशों में संगठन की स्थिति, उसका विस्तार तथा किसान गतिविधियों और संघर्षों का विस्तृत विवरण प्रस्तुत किया, जिसमें बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, पंजाब, पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत, मध्य प्रांत, गुजरात, महाराष्ट्र, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश की प्रदेश किसान सभा की गतिविधियों, प्रांतीय सम्मेलनों आदि का ब्यौरा दिया गया। उन्होंने प्रदेशों की कांग्रेस सरकारों के किसान विरोधी रवैये की आलोचना की, क्योंकि कांग्रेस ने किसानों की मांगों को ही अपने घोषणा पत्र का आधार बनाकर सत्ता प्राप्त की थी। स्वामी जी ने किसान सभा को किसानों की आर्थिक तथा राजनीतिक मांगों के साथ ही उसे साम्राज्य विरोधी संघर्ष का एक जुझारू उपकरण बनाने पर बल दिया और खेत मजदूरों की बदहाली के विरुद्ध किसानों को संघर्ष के लिए प्रेरित किया। अध्यक्ष के रूप में अपने संबोधन में उन्होंने किसान सभा और कांग्रेस के संगठनात्मक अंतर को स्पष्ट करते हुए कहा कि जिस प्रकार कांग्रेस के सदस्यों के बहुसंख्यक हिंदू होने पर भी उसे हिंदू संगठन नहीं कहा जा सकता, उसी प्रकार कांग्रेस के सदस्यों में किसानों के बहुमत के बावजूद उसे किसान संगठन नहीं कहा जा सकता। किसानों के शोषण और उन पर अत्याचार की उपेक्षा के लिए उन्होंने कांग्रेस के नेताओं की आलोचना की और कहा कि इससे वे किसानों का विश्वास खो देंगे तथा कांग्रेस की प्रतिष्ठा भी कम होगी। सम्मेलन में कुल बत्तीस प्रस्ताव पारित किए गए, जिनमें किसानों की वर्गीय, आर्थिक तथा राजनीतिक मांगों के अतिरिक्त संविधान सभा के निर्माण की मांग प्रस्तुत थी। किसान सभा के संविधान, उद्देश्य और झंडे को भी सम्मेलन ने अपनी स्वीकृति दी तथा स्पष्ट किया कि 18 वर्ष से अधिक उम्र का कोई व्यक्ति जो संगठन के उद्देश्यों से सहमत हो और इसके लिए काम करना चाहता हो, एक आना सदस्यता शुल्क देकर किसान सभा का सदस्य बन सकता है। 14 मई को हुई अखिल भारतीय किसान काउंसिल की बैठक में अध्यक्ष के अतिरिक्त अन्य पदाधिकारियों का चुनाव किया गया, जिसमें एनजी रंगा महासचिव याज्ञिक, बंकिम मुखर्जी, बेदी तथा अवधेश्वर प्रसाद सिन्हा, बिहार संयुक्त सचिव और मियां इफ्तिखारुद्दीन पंजाब कोषाध्यक्ष चुने गए। स्वामी जी ने किसान बुलेटिन के पाक्षिक प्रकाशन पर संतोष व्यक्त करते हुए इसके संपादक इंदुलाल याज्ञिक की सराहना की।
उन्नीस दशमलव चार दशमलव दो गया सम्मेलन। अखिल भारतीय किसान सभा का चौथा अधिवेशन 9-10 अप्रैल उन्नीस सौ उनतालीस को गया, बिहार में संपन्न हुआ। इसके पूर्व सात आठ अप्रैल को विषय समिति की बैठक नवनिर्वाचित अध्यक्ष आचार्य नरेंद्र देव की अध्यक्षता में हुई। इसमें गुजरात, बरार, सिंध, आंध्र, असम, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत, बिहार, बंगाल के प्रतिनिधियों ने भाग लिया, परंतु महाराष्ट्र, उड़ीसा, मालाबार, तमिलनाडु, पंजाब तथा सीमा प्रांत के किसी प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया। पृष्ठ दो सौ छियासठ। महासचिव रंगा ने किसान सभा की पिछले वर्ष की गतिविधियों तथा सभा के नेतृत्व में हुए किसान संघर्षों का विस्तृत विवरण प्रस्तुत किया। सम्मेलन द्वारा पारित राजनीतिक प्रस्ताव में प्रांतीय स्वायत्तता के खोखलेपन और निर्वाचित सरकारों की कमजोर इच्छा शक्ति तथा अधिकारहीनता को स्पष्ट किया गया तथा एक स्वतंत्र जनतांत्रिक राज्य की अनिवार्यता को रेखांकित किया गया। प्रस्तुत प्रस्ताव में अंतर्राष्ट्रीय परिस्थिति पर विचार करते हुए निकट भविष्य में विश्वव्यापी युद्ध की आशंका व्यक्त की गई तथा किसानों और मजदूरों का एक संयुक्त मोर्चा कायम करने की जरूरत पर जोर दिया गया। किसान सभा के भविष्य के कार्यों को रेखांकित करते हुए प्रस्ताव में कांग्रेस, किसान सभा, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस तथा अन्य साम्राज्य विरोधी संगठनों की एकता और संयुक्त कार्यवाही पर जोर दिया गया। जन संघर्षों के माध्यम से राजनीतिक परिदृश्य में कार्यरत सांप्रदायिक शक्तियों के मंसूबों को विफल करने की आवश्यकता अनुभव की गई। सम्मेलन में पारित अन्य प्रस्तावों में जमींदारी की समाप्ति पर जोर दिया गया तथा छोटे जमींदारों को किसान सभा की ओर आकर्षित करने का प्रयास करने पर बल दिया गया। एक प्रस्ताव में किसान सभा ने अपनी तात्कालिक मांगों की सूची प्रस्तुत की, जो इस प्रकार है। एक, सभी कृषि उत्पादन तथा किसान के घर, खड़ी फसल, पशु तथा बर्तन किसी भी परिस्थिति में जब्त नहीं किया जाना चाहिए। दो, किसानों को अधिकतम छह प्रतिशत ब्याज दर पर ऋण की सुविधा उपलब्ध कराई जाए। तीन, कर्ज की डिक्री में किसानों को जेल न भेजा जाए। चार, लगान राजस्व या ऋण की अदायगी न होने पर किसानों की जमीन नीलाम न की जाए तथा बारह वर्ष से अधिक समय से बंधक भूमि को मुक्त माना जाए। पाँच, भूमिहीन कृषि मजदूरों की हालत सुधारने, उनके ऋणों की वसूली स्थगित करने की मांग की गई। प्रदेश की निर्वाचित कांग्रेस सरकारों से अपेक्षा की गई कि वो इन मांगों को सहानुभूतिपूर्वक पूरा करने का प्रयत्न करेगी। 11 अप्रैल को हुई किसान कमेटी की बैठक में नए पदाधिकारियों का चुनाव किया गया।
अध्यक्ष आचार्य नरेंद्र देव के अतिरिक्त रंगा तथा मुजफ्फर अहमद को उपाध्यक्ष, स्वामी सहजानंद सरस्वती को महासचिव, याज्ञिक दामोदर स्वरूप बुखारी और वासुदेव राय को संयुक्त सचिव और जमुना कारजी को कोषाध्यक्ष चुना गया। केंद्रीय किसान काउंसिल के सदस्यों के रूप में जयप्रकाश नारायण, अवधेश्वर प्रसाद सिन्हा, यदुनंदन शर्मा बिहार, मोहनलाल गौतम, योगेश चटर्जी उत्तर प्रदेश, K S N Murthy Punjab, P D Bharathe Madhya प्रांत, मालती चौधरी उड़ीसा, शिवनाथ बनर्जी, बंकिम मुखर्जी, निहारेंदु दत्त मजुमदार तथा एम अब्दुल्ला रसूल बंगाल को निर्वाचित किया गया। किसान सभा का एक स्वयंसेवक दल गठित करने पर विशेष जोर दिया गया। उन्नीस दशमलव चार दशमलव तीन पलासा सम्मेलन। द्वितीय विश्व युद्ध के प्रारंभ होने के बाद प्रांतों की कांग्रेस सरकारों ने त्याग पत्र दे दिया था तथा किसान सभा ने भी भारत को युद्ध में बिना उसकी इच्छा के शामिल करने का विरोध किया। पृष्ठ दो सौ सड़सठ। घोर दमन तथा सरकारी अवरोध के वातावरण में किसान सभा का पांचवा सम्मेलन आंध्र के पलासा में 24 से 26 मार्च 1940 को संपन्न हुआ। अध्यक्ष राहुल जी की अनुपस्थिति में पंजाब के किसान नेता बाबा सोहन सिंह भकना ने सम्मेलन की अध्यक्षता की, परंतु राहुल जी का अध्यक्षीय भाषण उनकी अनुपस्थिति में पढ़ा गया। सम्मेलन ने किसानों तथा कृषि समस्याओं के प्रति सरकार के रुख की आलोचना की और युद्ध के कारण किसानों की बढ़ती हुई कठिनाइयों के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराया। एक प्रस्ताव में भारत के राष्ट्रीय संग्राम में किसानों और मजदूरों की नेतृत्वकारी भूमिका को रेखांकित किया गया। सरकार के विरोधी रुख के कारण भाग लेने वाले प्रतिनिधियों की संख्या केवल सौ थी, क्योंकि बहुत से प्रमुख कार्यकर्ता अपनी गिरफ्तारी के भय से भूमिगत हो गए थे। 27 मार्च को हुई किसान कमेटी की बैठक में अध्यक्ष राहुल जी के अतिरिक्त निम्न पदाधिकारी निर्वाचित किए गए प्रोफेसर एन जी रंगा तथा मोहनलाल गौतम उपाध्यक्ष, स्वामी सहजानंद सरस्वती महासचिव, याज्ञिक एम ए रसूल, भाग सिंह और वी शिवलिंग प्रसाद संयुक्त सचिव। सम्मेलन की समाप्ति के कुछ दिनों बाद स्वामी जी की गिरफ्तारी के कारण इंदुलाल याज्ञिक ने महासचिव का पद संभाला तथा उनके भी गिरफ्तार हो जाने पर एम अब्दुल्ला रसूल ने इस पद का दायित्व ग्रहण किया। उन्नीस दशमलव चार दशमलव चार बिहटा सम्मेलन। लगभग दो वर्षों का अघोषित प्रतिबंध झेलने के बाद 1942 के प्रारंभ में किसान सभा ने फिर पूरे उत्साह से अपनी गतिविधियाँ प्रारंभ की। कई प्रमुख नेता जेल से रिहा कर दिए गए और अपनी संगठनात्मक गतिविधियाँ प्रारंभ करने में समर्थ हो गए। यद्यपि अभी भी कई प्रमुख नेता तथा कार्यकर्ता या तो जेल में थे या भूमिगत जीवन बिता रहे थे।
अखिल भारतीय किसान सभा का छठवां सम्मेलन 29 से 31 मई 1942 को बिहार के बिहटा में संपन्न हुआ, जिसकी अध्यक्षता इंदुलाल याज्ञिक ने की। इस समय तक किसान सभा की सदस्यता काफी घटकर 2.25 लाख रह गई थी, क्योंकि वो सरकार के दमन का बड़ा शिकार बनी हुई थी। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किसान सभा की गतिविधियों की रिपोर्ट प्रस्तुत की तथा किसानों और किसान सभा के कार्यकर्ताओं पर सरकारी जुल्म का विवरण दिया। इस सम्मेलन में युद्ध की बदली परिस्थितियों पर विचार करते हुए फासिस्ट ताकतों के प्रतिकार के लिए राष्ट्रीय एकता की जरूरत पर बल दिया गया। सम्मेलन में किसानों से अधिक अन्न उत्पादन की अपील की गई तथा सरकार से लगान और करों की वसूली में छूट की अपील की गई तथा किसानों को उनके उत्पादन का लाभकारी मूल्य दिलाने का अनुरोध किया गया। अखिल भारतीय किसान कमेटी की बैठक में स्वामी जी को महासचिव चुना गया तथा पिछले वर्ष के पदाधिकारियों को पुनर्निर्वाचित कर लिया गया। इस सम्मेलन की समाप्ति के बाद क्रिप्स मिशन भारत आया, परंतु असफल होकर वापस चला गया। इसके बाद कांग्रेस के नेतृत्व में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हो गया, जिसका सरकार ने घोर दमन किया। 24 से 27 सितंबर 1942 को बंबई में हुई केंद्रीय किसान काउंसिल की बैठक में सरकार के दमन और उसके किसानों पर प्रभाव का आकलन किया गया तथा दमन की निंदा की गई। इस समय किसान सभा को अपने संस्थापक तथा पूर्व अध्यक्ष तथा पूर्व महामंत्री प्रोफेसर रंगा को खोना पड़ा, जिन्होंने बिना कोई कारण बताए सभा की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया। पृष्ठ दो सौ अड़सठ। उन्नीस दशमलव चार दशमलव पाँच भकना सम्मेलन। 1942 में युद्ध भारत के दरवाजे तक पहुँच चुका था। बर्मा का जापान के हाथों पतन हो चुका था और भारत के कई प्रमुख शहरों पर बमबारी का खतरा मंडरा रहा था। ऐसी परिस्थितियों में पंजाब के अमृतसर जिले के भकना कला गाँव में अखिल भारतीय किसान सभा का सातवां सम्मेलन 2 से 4 अप्रैल 1943 को आयोजित किया गया, जिसमें 14 प्रांतों के 231 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। सम्मेलन में पारित प्रस्तावों में राष्ट्रीय एकता की अनिवार्यता को रेखांकित करते हुए कांग्रेस के संघर्ष का समर्थन किया गया। एक प्रस्ताव में ब्रिटेन तथा अमेरिका की प्रगतिशील शक्तियों से भारत के न्यायपूर्ण संघर्ष का समर्थन करने और चर्चिल और उनके सहयोगियों की प्रतिक्रियावादी नीतियों का विरोध करने की अपील की गई। सम्मेलन में पारित प्रस्तावों में खाद्य संकट, काश्तकारी कानूनों, राजनीतिक बंदियों की मुक्ति, सरकारी दमन रोकने आदि की चर्चा की गई। 1943 में किसान सभा के अन्य प्रमुख नेता तथा उपाध्यक्ष, पूर्व अध्यक्ष भी जो थे, इंदुलाल याज्ञिक ने सभा पर कम्युनिस्ट वर्चस्व का आरोप लगाकर त्यागपत्र दे दिया।
उन्नीस दशमलव चार दशमलव छह बेजवाड़ा सम्मेलन। अखिल भारतीय किसान सभा का आठवां सम्मेलन आंध्र के बेजवाड़ा या विजयवाड़ा में अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में 14-15 मार्च 1944 को आयोजित किया गया। सभा की सदस्यता बढ़कर अब तक 5.53 लाख हो गई थी और सम्मेलन में दो सौ सत्तानवे प्रतिनिधियों ने, जो 15 प्रांतों से आए थे, भाग लिया। इन प्रतिनिधियों में 1940 के सम्मेलन के निर्वाचित अध्यक्ष राहुल सांकृत्यायन भी शामिल थे। सम्मेलन की समाप्ति से पूर्व हुई रैली में लगभग एक लाख किसानों ने भाग लिया। भखना सम्मेलन से अब तक किसानों को बहुत कठिनाइयाँ झेलनी पड़ी थीं और बंगाल, केरल, बिहार, आंध्र में भयानक अकाल पड़ा, जिसका सर्वाधिक बुरा प्रभाव बंगाल तथा असम की सुरमा घाटी पर पड़ा। अकेले बंगाल में पंद्रह लाख से अधिक लोगों की मृत्यु हुई। सम्मेलन में कुल 22 प्रस्ताव पारित किए गए, जिसमें कांग्रेस नेताओं की रिहाई, अकाल प्रभावित क्षेत्रों में राहत का प्रभावी प्रबंध करने, अधिक अन्न उत्पादन, अन्न संग्रहण की व्यवस्था करने, किसानों का भूमि स्वामित्व कम होने तथा उनके भूमिहीन होने के विरुद्ध तथा उनकी भूमि उनको वापस देने संबंधी खेत मजदूरों की मजदूरी तय करने और नकदी फसलों का लाभकारी मूल्य तय करने से संबंधित प्रस्ताव प्रमुख थे। प्रतिनिधि सम्मेलन की समाप्ति के बाद 16 मार्च को किसान कमेटी की बैठक में नए पदाधिकारियों का चुनाव किया गया तथा कार्यानंद शर्मा और अचर सिंह को उपाध्यक्ष बंकिम मुखर्जी को महासचिव M A Namboodiripad, M A Rasool, Yadunandan Sharma तथा जगजीत सिंह को संयुक्त सचिव और एसपी पारुलेकर को कोषाध्यक्ष चुना गया। पृष्ठ दो सौ उनहत्तर। इस सम्मेलन के बाद किसान सभा का मुख्यालय बिहटा से हटाकर बंबई कर दिया गया। कलकत्ता में हुई केंद्रीय किसान काउंसिल की 30 नवंबर से 3 दिसंबर की बैठक में संविधान में कुछ संशोधन किया गया और नए प्रारंभिक किसान संगठनों को सीधे किसान सभा से संबद्ध होने की सुविधा देने और राजनीतिक प्रस्ताव को तीन चौथाई बहुमत से पारित करने की बात स्वीकार की गई। उन्नीस दशमलव चार दशमलव सात नेत्रकोना सम्मेलन। अखिल भारतीय किसान सभा का नवा सम्मेलन वर्तमान बांग्लादेश, तत्कालीन बंगाल के मैमनसिंह जिले के नेत्रकोना कस्बे में 5 से 9 अप्रैल 1945 तक आयोजित किया गया। इसमें 16 प्रांतों से आए 642 प्रतिनिधियों ने भाग लिया, जो 8.29 लाख सदस्यों का प्रतिनिधित्व करते थे। सम्मेलन की अध्यक्षता बंगाल के प्रसिद्ध किसान नेता मुजफ्फर अहमद ने की। इस सम्मेलन में स्वामी सहजानंद सरस्वती तथा बिहार के प्रतिनिधियों ने संगठन से अपने मतभेदों के कारण भाग नहीं लिया। महासचिव बंकिम मुखर्जी ने पिछले सम्मेलन से अब तक की संगठन की गतिविधियों तथा उसके नेतृत्व में हुए किसान संघर्षों का विस्तृत विवरण अपनी रिपोर्ट में प्रस्तुत किया अपने अध्यक्षीय संबोधन में मुजफ्फर अहमद ने कहा कि किसान सभा का संगठन जमींदारों, साहूकारों तथा सरकार के शोषण के विरुद्ध संघर्ष का अकेला सार्थक उपकरण है। उन्होंने कम्युनिस्ट कार्यकर्ताओं को किसान सभा में सभी गैर कम्युनिस्ट कार्यकर्ताओं को साथ लेकर चलने का आह्वान किया तथा पार्टी और किसान सभा के जन संगठन में अंतर करने पर बल दिया। अन्यथा पार्टी तथा जन संगठन दोनों को हानि उठानी होगी। उन्होंने किसान सभा के सदस्यों से अन्न की कालाबाजारी रोकने तथा उसके विरुद्ध संघर्ष का आह्वान किया। सम्मेलन में केंद्रीय किसान काउंसिल द्वारा दिसंबर 1944 में पारित किसान सभा के संविधान में संशोधन के प्रस्ताव को औपचारिक रूप से स्वीकृति दी गई तथा पूर्व अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती द्वारा दिए गए सभी सुझावों को इसमें शामिल कर लिया गया। सम्मेलन में पारित राजनीतिक प्रस्ताव से राष्ट्रीय एकता पर आधारित केंद्र में अंतरिम सरकार तथा प्रदेशों में लोकप्रिय सरकारों के गठन पर जोर दिया गया। इसमें भूला भाई देसाई, कांग्रेस तथा लियाकत अली खां, मुस्लिम लीग के बीच सभी राजनीतिक दलों की मिलीजुली सरकार गठन के समझौते का स्वागत किया गया। सम्मेलन में पारित अन्य प्रस्तावों में सरकारी नियंत्रण में जीवनोपयोगी वस्तुओं, कपड़े, मिट्टी के तेल, नमक, चीनी आदि के वितरण पर असंतोष व्यक्त करते हुए उसमें सुधार की मांग की गई। एक अन्य प्रस्ताव में कृषि जनित अधिक आमदनी पर आयकर लगाए जाने की अपनी मांग को पुनः दोहराया गया। स्वामी सहजानंद सरस्वती को मनाकर उन्हें किसान सभा में बनाए रखने का प्रयत्न करने का निश्चय किया गया। बंगाल में अकाल पीड़ितों को राहत देने के प्रयत्नों में बंगाल किसान सभा की भूमिका की प्रशंसा की गई। सम्मेलन की समाप्ति पर हुई किसान कमेटी की बैठक में नए पदाधिकारियों का चुनाव किया गया तथा अध्यक्ष के अतिरिक्त उपाध्यक्ष कार्यानंद शर्मा तथा तेजा सिंह स्वतंत्र, महासचिव बंकिम मुखर्जी, संयुक्त सचिव M A Rasool, E M S Namboodiripad, P Sundarayya तथा डॉक्टर भाग सिंह, कोषाध्यक्ष एस वी पारुलेकर निर्वाचित किए गए। सम्मेलन सभा का मुख्यालय 1 अगस्त 1946 से बंबई के स्थान पर कलकत्ता करने का निश्चय किया गया। पृष्ठ 270। उन्नीस दशमलव चार दशमलव आठ सिकंदरा राऊ सम्मेलन। 1946 में किसान सभा का कोई सम्मेलन संभव नहीं हो सका। इसका दसवां अधिवेशन उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले के सिकंदरा राऊ नामक स्थान पर आयोजित किया गया। 22 से 26 मई 1947 तक आयोजित इस सम्मेलन की अध्यक्षता बिहार के किसान नेता कार्यानंद शर्मा ने की तथा स्वागत समिति के अध्यक्ष डॉक्टर जेड ए अहमद ने सम्मेलन में आए तीन सौ सड़सठ प्रतिनिधियों तथा 80 किसान काउंसिल के सदस्यों का स्वागत किया। महासचिव बंकिम मुखर्जी ने अपनी रिपोर्ट में किसान सभा के विस्तार पर संतोष व्यक्त करते हुए संगठन की आंतरिक कमजोरियों पर भी प्रकाश डाला। सम्मेलन में पारित प्रस्तावों में राजनीतिक बंदियों की रिहाई, जमींदारी की समाप्ति, रियासतों में जनता के।